प्लूटो और एरिस्टाटल प्लूटो और एरिस्टाटल क्या करते थे जो भी साइंटिफिक चीजे बताते थे यह कब है प्लूटो और उसलील से 200 साल पहले यह जो भी साइंटिय्ज की चीजें बताते थे यह ऐइ proto अपनी किताब में साथ पॉइंट्स भताए हैं क्या पॉइंट्स है और हहिस्प्रीमेंडल रिजर्च क्या कूई भी चीज करना है तो सात पॉइंट से उसके, क्या पॉइंट है? सबसे पहले अब्जर्वेशन अल्ल्ह सुभानात अल्ह ने सुरह निशा सुर्ण 4 कि आयत नबर 42 में कहा क्या ये गोरों फिकर नहीं करते क्या ये सोचते नहीं, समझते नहीं, तदब्बूर नहीं करते अफलातून की तौर पर नहीं असल में बताना हैं को एक्सपरिमेंट करके बताना हैं सबसे पहले observation करते हैं कोई भी चीज को दुनिया में बताने के लिए scientist क्या करते हैं observation करते हैं उसके बाद collection of knowledge observe कर लिए कोई चीज को उसके बाद collection of knowledge उसके बाद consult करते हैं क्या करते हैं consult उसको consult करकर उसके उपर research करते हैं उसको बनाते हैं उसके बाद क्स चुछ करते हैं इसको खल्ट देखना है उसके मात के देख लिए अगर ये चीज भी हम बना रहे उसके बाद उसको reference करेंगे यह हो गई साथ चीजे इबने हैसम ने बताया experiment कोई भी करना है आपको मालूँ आज हम अमरीका में सबसे बड़ी जो है astronomy कौन करता है Astronomical Astronomical Science कौन जानता है अमरीका में बताइए भई NASA NASA की website पर अगर आप जाएंगे तो यह साथ points NASA की website पर पढ़े वे हैं जो इबने हैसम ने 9 century में अपनी किताब में दिखाए आज NASA उसको इस्तवाल करती है Pluto और Aristotle की ज़रा नहीं जो hypothetical science बताते थे इबने हैसम की तरह किताब मनाजिर में साथ points बताएं आज यह किताब आप जो खतर के museum में UK के museum में बहरें की museum में इसके copies रखे हुए हैं जो आज NASA की website इस्तेमाल करती है कोई भी project को launch करने से पहले तो आज NASA जिस experiment जो चीज़ पर experiment करता है जिस चीज़ से product बनाता है दुनिया के सामें लाता है यह है वो 7 points Pluto और Aristotle की तरह नहीं